नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SSC solutions with Anuj. जैसा कि आप सभी जानते हैं, SSC CGL 2022 TIER 1 DECEMBER 6 दिसंबर का आज हम SHIFT 1 का क्वेश्चन पेपर डिस्कस करेंगे। जीके के पूरे 25 क्वेश्चन हम डिटेल्स के साथ डिस्कस करते हैं। आपको ये भी बता देते हैं कि हम मैथ्स के पेपर भी डिस्कस करते हैं। साढ़े ग्यारह बारह बजे आपको एक वीडियो अपलोड हो जाती है, उसमें हम 2023 के शिफ्ट वाइज क्वेश्चंस कर रहे हैं मैथ के। हमने दो शिफ्टें कर ली हैं, 14 जुलाई SHIFT 1, 14 जुलाई SHIFT 2। आज हम थोड़ी देर बाद 14 जुलाई SHIFT थर्ड भी करेंगे, ठीक है। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। देखो भाई, पहला क्वेश्चन क्या कहता है? पहला क्वेश्चन कहता है what is the chemical formula of washing soda. देखो आपने दो चीज़ें याद रखनी है। हमारे पास एक होता है वॉशिंग सोडा, ठीक है, और एक होता है हमारे पास बेकिंग सोडा। एक क्या होता है, वॉशिंग सोडा होता है जो धोने का सोडा होता है, एक बेकिंग सोडा जो खाने के काम आता है। जो चीज़ आपकी खाने के काम आएगी वो बेकिंग से क्या हो जाएगी, बेकिंग से हो जाएगा आपका बाइकार्बोनेट। क्या हो जाएगा बच्चों, बाइकार्बोनेट, ठीक है। आपने बस बाइकार्बोनेट याद रखना है। देखो अगर हम बात करें वॉशिंग सोडा के बारे में तो वो होता है आपका N A two C O three dot ten H two O. कहने का मतलब है एन ए से हो जाएगा आपका सोडियम, वो क्या हो जाएगा आपका सोडियम कार्बोनेट हो जाएगा। जो आपका वॉशिंग सोडा है वो क्या हो जाएगा, सोडियम कार्बोनेट। और जो बेकिंग सोडा है वो क्या हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। ये दोनों चीज़ आपने ऐसे याद रखनी है। एक आपका सोडियम कार्बोनेट जो कि वॉशिंग सोडा है, और बेकिंग मतलब बाइकार्बोनेट, तो सोडियम बाइकार्बोनेट। इसका फॉर्मूला क्या होता है, N A two C O three, और इसका क्या होता है, N A H C O three हो जाता है बाइकार्बोनेट का, ठीक है। ये ऑप्शन में भी दे रखा है, ऑप्शन नंबर 4, ठीक है। उसके बाद एक आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड होता है, एन ए ओ एच, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। सेकंड क्वेश्चन कहता है which of the following is not a feature of national income. अगर हम बात करें नेशनल इनकम के बारे में तो इसमें से आपका कौन सा फीचर नहीं है। जो नेशनल इनकम है वो हमारा एक मैक्रो इकोनॉमिक कंसेप्ट है, बिल्कुल सही बात है। वो एक फ्लो कंसेप्ट है, बिल्कुल सही है। ये हमेशा एक्सप्रेस करता है reference to the financial year, जो हमारा फाइनेंशियल ईयर होता है उसकी रेफरेंस में होता है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीसरा क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर तीसरा कहता है अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011, अगर हम बात करें 2011 सेंसस की, तो चाइल्ड सेक्स रेशो था डैश फीमेल्स पर थाउजेंड मेल्स, वो कितना था, 919 था। कितना था, चाइल्ड सेक्स रेशो के बारे में बात की गई है तो कितना था, 919 था, ठीक है। उसके बाद चलते हैं आगे। अगर हम बात करें भारतनाट्यम के बारे में, भारतनाट्यम एंड कुचिपुड़ी डांसर यामिनी कृष्णामूर्ति। आपने क्या याद रखना है, जो ये यामिनी कृष्णामूर्ति हैं ये किससे संबंधित है, आपके भारतनाट्यम से भी संबंधित हैं, कुचिपुड़ी से भी संबंधित हैं। इनको 2016 में कौन सा अवार्ड दिया गया था, पद्म विभूषण अवार्ड दिया गया था। कौन सा अवार्ड दिया गया था 2016 में, 2016 में इनको पद्म विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया गया था, ठीक है। ये आपने याद रखना। अब बाकी भारतनाट्यम जो है वो आपका कहाँ मनाया है, कहाँ का डांस है, ये आपका तमिलनाडु का है। और अगर हम बात करें कुचिपुड़ी के बारे में तो ये आपका आंध्र प्रदेश का है, ठीक है, आंध्र प्रदेश का क्लासिकल डांस है।
चलते हैं आगे, अगला क्वेश्चन कहता है according to the archaeologist in Harappan sites the part of the west was smaller and higher was known as citadel. उनको क्या कहा जाता था? सिटाडल कहा जाता था। किनको? जो आर्कियोलॉजिकल के द्वारा हड़प्पा जो सिटी थी हमारी, इसकी आपकी स्थापना किसने की थी? हड़प्पन साइट की 1921 में किसने की थी? दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा की गई थी? दयाराम साहनी के द्वारा की गई थी। अगर हम बात करें ये कौन सी रिवर पे है, तो आपने याद रखना था Haryana, H R, H R से एच से हड़प्पा, आर से हो जाएगा आपका <clears throat> रावी रिवर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। ये करंट अफेयर्स 2022 का है, ये नहीं देखना। उसके बाद अगला भी 2022 से संबंधित है, इसको भी रहने दो। देखो इसमें एक आपको ये चीज़ बता देते हैं, जो आपका सुप्रीम कोर्ट होता है इसका आर्टिकल 32 क्या करता है, इसका आर्टिकल 32 आपका रिट्स जारी करता है। और हाई कोर्ट का जो आपका आर्टिकल होता है वो कौन सा होता है, आर्टिकल 226। एक होता है आर्टिकल इकहत्तर। आर्टिकल इकहत्तर किससे संबंधित होता है, जो आपका प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है। अगर जो आपका प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है उसमें कोई डिस्प्यूट हो जाए तो उस डिस्प्यूट को कौन देखता है, तो वो आपके सुप्रीम कोर्ट देखता है, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन कहता है what happens to the decomposition rate when जो आपका डेट्रिटस है वो रिच हो जाए लिंजिन और चिटिन में, तो क्या हो जाएगा, इट इज़ स्लोअर. जो आपका डिकम्पोजिशन रेट है वो भी क्या हो जाएगा, स्लोअर हो जाएगा अगर आपका क्या रिच हो जाए, लिंजिन और चिटिन रिच हो जाए, ठीक है। उसके बाद है रानी करना नायक। नायक है तो ये कथक से संबंधित होगा। कथक जो है आपका यूपी का डांस है, ठीक है। उड़ीसी उड़ीसा का है, ठीक है। उसके बाद मोहिनीअट्टम केरला का है और केरला का आप एक कथकली भी हो जाएगा, ये भी आपका केरला का। देखो ये यूपी वाले मैंने याद करवाए थे, यूपी में कौन थे, योगी आदित्यनाथ। तो योगी आदित्यनाथ क्या है, खलनायक है, तो नायक से क्या हो जाएगा आपका कथक यूपी, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें ब्लैक कार्ड की, to a badminton player during the game indicates disqualification. अगर येलो कार्ड दे दिया जाए, येलो कार्ड का मतलब है उसने क्या की है, बदतमीजी की है, ठीक है। येलो कार्ड में सिर्फ उसको एक वार्निंग दी जाती है, क्या दी जाती है येलो कार्ड में, उसको वार्निंग दी जाती है बैडमिंटन में। और अगर आपको ये दे दिया जाए, क्या आ गया भाई, अगर आपको ब्लैक कार्ड दे दिया जाए तो आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे गेम से। अगर हम बात करें बैडमिंटन की तो दो एक या सिंगल दो प्लेयर होते हैं। इसके अगर हम बात करें उनके बारे में कि वो क्या होते हैं, एक तो आपका रैकेट होना चाहिए आपके पास बैडमिंटन खेलने के लिए, ठीक है। उसके बाद हाथ भी होने चाहिए, मतलब एक हैंड हो जाएगा, एक आपका बैक हैंड हो जाएगा, एक आपका फोर हैंड हो जाएगा, ठीक है। एक फोर हैंड हो जाएगा और बच्चों एक क्या हो जाएगा, बैक हैंड हो जाएगा। और आपके पास रैकेट होना चाहिए बैडमिंटन से, फिर अब उस रैकेट से आप क्या मारोगे, स्मैश मारोगे। ये चारों आपने याद रखना है। देखो बैडमिंटन खेलने के लिए आपके पास रैकेट होना चाहिए, रैकेट के साथ आप क्या करोगे, स्मैश मारोगे। अब स्मैश या तो सीधे हाथ से मारोगे फोर हैंड, या बैक हैंड से मारोगे, उल्टे हाथ से मारोगे, ठीक है। ये चारों चीज़ें आप रट के रखो। उसके बाद आता है क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नीति आयोग के नए चेयरमैन सुमन बेरी। अगर हम बात करें नीति आयोग की, इसकी स्थापना कब की गई थी, 2015 में की गई थी। किसके द्वारा की गई थी, पीएम नरेंद्र मोदी के द्वारा की गई थी। इसके चेयरमैन कौन होते हैं, वो भी प्रधानमंत्री होते हैं। अगर हम बात करें इसने रिप्लेस किसको किया था, जो बारहवां प्लानिंग कमीशन था आपका 2012 से लेके 2017 था, उसको रिप्लेस किया था। अब बच्चों बात करते हैं प्लानिंग कमीशन के बारे में, कब सेटअप हुआ था? यह आपका 1950 में सेटअप हुआ था। शुरू कब से हुआ था? उन्नीस सौ इक्यावन से शुरू हुआ था। पहला कब से कब तक था? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक था। अगर हम दूसरे की बात करें, दूसरा कब हो जाएगा? उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ इकसठ तक था। अगर हम बात करें दूसरा किस पे बेस था, ये आपका पीसी महालनोबिस पे बेस था। इन्होंने किस पे ध्यान दिया था? इंडस्ट्रियलाइजेशन पे ध्यान दिया था। ठीक है, ये आपने याद रखना है। उसके बाद एक आपने पांचवा फाइव ईयर प्लान याद रखना है। कौन सा याद रखना है? पांचवा। पांचवा इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि पांचवा एक तो आपका 1974 से 1979 तक था। किसके टाइम पे था? इंदिरा गांधी के टाइम पे था। और इंदिरा गांधी ने इसमें एक नारा दिया था, क्या दिया था? गरीबी हटाओ, या आप इसको क्या बोल सकते हो? रिमूव पॉवर्टी भी इसको बोल सकते हो। ठीक है, गरीबी हटाओ और रिमूव पॉवर्टी। ठीक है भाई साहब, चलो आगे। अब अगला क्वेश्चन कहता है, क्वेश्चन नंबर बारह, who among the following is said to have devised many ragas और मेलोडीज इन हिंदुस्तानी म्यूजिक। तो ये हो जाएंगे आपके तानसेन। ये किसके टाइम पे थे? आपके अकबर के टाइम पे थे। अकबर के नौ रत्न में से एक थे। अगर हम बात करें बच्चों अकबर के बारे में, तो हुमायूं का पुत्र था। उसके बाद तेरह साल का इसको राजगद्दी पे बिठा दिया गया था। इसकी जगह ये छोटा था, इसलिए इसकी जगह जो बैरम खान था वो क्या करता था? बैटल लड़ता था। इसलिए अकबर ने बैरम खान को क्या कहा था? खानी खनन का टाइटल दिया था। खानी खनन का टाइटल भी दिया था बैरम खान को। ठीक है, उसके बाद अकबर की बात करें तो पंद्रह सौ छब्बीस से लेके सोलह सौ पाँच तक इन्होंने राज किया था। ठीक है, उसके बाद पंद्रह सौ छब्बीस में क्या हुआ था बच्चों? सेकंड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था। किस किस के बीच में हुआ था? अकबर और हेमू के बीच में हुआ था। अकबर ने क्या कर दिया था? अकबर ने हेमू को हरा दिया था। ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत, तो फर्स्ट बैटल ऑफ पानीपत कब हुआ था? पंद्रह सौ छब्बीस में हुआ था। फर्स्ट बैटल सेकंड कब हुआ था? पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था सेकंड बैटल। और पंद्रह सौ इकहत्तर में आपका क्या हुआ था? सोलह सौ इकहत्तर में हुआ था शायद, पंद्रह सौ इकहत्तर में ही जो आपका थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ था। ठीक है, सोलह सौ इकहत्तर में, हाँ। उसके बाद आता है vernacular press act enacted in which year, तो ये आया था आपका अठारह सौ अठहत्तर में आया था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट। उसके बाद है which of the following is not a conductor, तो हार्ड रबर आपका कंडक्टर नहीं है। कौन सा नहीं है? हार्ड रबर आपका कंडक्टर नहीं है। अगर हम बात करें आर्टिकल उन्नीस के बारे में, तो आर्टिकल उन्नीस जो है कितने टाइप का फ्रीडम देता है? वो आपको छः टाइप का फ्रीडम देता है। देखो बच्चों, जब हमारा संविधान बना था ना, जब हमें सात टाइप का फ्रीडम दिया जाता था, जो सातवां था ना एफ, उसको क्या कर दिया गया था? रिमूव कर दिया गया था। ये बहुत कम बच्चों को पता है, लेकिन ये पेपर में पूछा जाता है। ये जो रिमूव किया गया था ना, ये किसके साथ किया गया था? जो आपका फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट हुआ था ना, जिसमें आपका राइट टू प्रॉपर्टी आर्टिकल इकतीस को डिलीट किया था, उसी में इसको भी साथ में वहाँ से हटा दिया गया था। ठीक है, उसके बाद आता है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कहता है who among the following belong to ancient chiefly family of Cholas from Udaipur. ये आपका था विजयालय। कौन था? विजयालय था। ठीक है, अगर आगे बात करें तो आगे क्या कहा गया है, Sarojini Naidu was elected first Indian women president of INC Congress session. कहाँ पे? कानपुर सेशन हुआ था। कहाँ पे हुआ था कानपुर सेशन? कानपुर में हुआ था। कब हुआ था बच्चों? 1925 में हुआ था। ठीक है, देखो सबसे पहले हमने जो याद रखना है फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट याद करते हैं। फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट कौन थी? तो बच्चों सभी को पता है ये कौन थी, एनी बेसेंट थी। अब कई बच्चे ऐसे सोचेंगे वुमेन प्रेसिडेंट तो प्रतिभा पाटिल थी, हम यहाँ बात कर रहे हैं कांग्रेस सेशन की। तो कांग्रेस सेशन की जो फर्स्ट वुमेन प्रेसिडेंट थी वो एनी बेसेंट थी, और वो आपकी 1917 में जो कलकत्ता सेशन हुआ था उसकी प्रेसिडेंट बनी थी, कलकत्ता सेशन 1917। ठीक है, उसके बाद अब यहाँ देखो, बहुत शांति से सुनना मेरी बातें। सबसे पहले अगर हम बात करें first Muslim president, first Muslim president कौन बना था आईएनसी का? वो थे आपके बदरुद्दीन तैयब जी। कौन थे बच्चों? बदरुद्दीन तैयब जी थे। ठीक है, बदरुद्दीन तैयब जी। उसके बाद अगर हम बात करें कि अठारह सौ अठारह अट्ठासी में, हाँ 1888 में इलाहाबाद सेशन हुआ था, उसमें पहले इंग्लिश रूलर बने थे, मतलब इंग्लिश प्रेसिडेंट बने थे जॉर्ज यूले। कौन बने थे? G O E R G, George Yule. ठीक है, देखो बच्चों ये चीज़ें मैं यहाँ भी अच्छे से बता देता हूँ, और हमारी दिन में एक क्लास होती है उसमें मैं पूरे अच्छे से डिटेल्स में इनको बताता हूँ। ठीक है, आप वो क्लास भी देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है which branch of the government is responsible for implementing laws and policy. तो आपकी जो एग्जीक्यूटिव होती है, देखो हमारे पास क्या होती है, तीन तरह की गवर्नमेंट होती है। जो हमारे सॉरी गवर्नमेंट नहीं, जो हमारा जी ओ आई है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है, उसमें हमारे पास क्या होती है, तीन तरीके का वो होता है। एक आपके पास होती है जुडिशरी, एक लेजिस्लेचर और एक होती है एग्जीक्यूटिव। जो बच्चों आपका लेजिस्लेटर होता है ना, वो क्या करता है, वो लॉ को बनाता है, लॉ को बनाता है। एग्जीक्यूटिव में क्या आ जाएगा, वो लॉ को एग्जीक्यूट करता है, और अगर उसमें कोई कमी पेशी है, मतलब थोड़ा बहुत ऊपर नीचे कुछ सिस्टम रह रहा है, तो उसको जुडिशरी क्या करती है, उस लॉ की जांच करती है। अब आप पूछोगे सर जांच कैसे होती है, तो जुडिशरी में कौन आ जाता है, आपका सुप्रीम कोर्ट आ जाता है, जो कि उस लॉ के बारे में जांच करता है। ठीक है, अगर हम बात करें फूड चेन की, जो सेकेंडरी प्रोड्यूसर्स होते हैं वो क्या होते हैं, हमारे हर्बीवोरस होते हैं। Secondary producers are herbivorous. Who among the sorry which among the following crop is related to the rabi season in North India. तो बार्ले आपकी क्या है, रबी क्रॉप है। ठीक है, उसके बाद है आपका अगला question, mango showers are common in. Mango showers को कहाँ पे कॉमन है, केरला में कॉमन है। Mango showers are common in Kerala. उसके बाद बोला गया है फर्स्ट फेज ऑफ जो ग्रीन रिवॉल्यूशन था, H Y V seeds restricted to more affluent of which group of states. तो ये आपकी हो जाएगी पंजाब, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। ठीक है, उसके बाद सुनंदा नायर, सुनंदा नायर आपकी कहाँ से संबंधित है, मोहिनीअट्टम से संबंधित है। एक आपकी गोपिका वर्मा हो जाएंगी। ठीक है, गोपिका वर्मा, सुनंदा नायर। एक आपकी हो जाएंगी जया प्रभा मेनन। ठीक है, जया प्रभा मैनोन, ठीक है भाई। उसके बाद यक्षगाना आपका कर्नाटका से संबंधित है, कर्नाटका, कर्नाटका का क्या आ जाएगा आपका? बोलाक आ जाएगा, बोलाट, और एक आ जाएगा कमसाले, ठीक है, ये आपका कर्नाटका का आ जाएगा। कथक आपको पता है यूपी का है, उड़ीसा आपको पता है उड़ीसी का। उसके बाद है आखिरी क्वेश्चन, जो flat topped table land landing होता है above the surrounding area, surrounding area is called plateau. क्या कहा जाता है? प्लेट्यू। कैसे याद रखोगे? टेबल, <clears throat> टेबल को आप फ्लैट कर देते हो, क्या कर देते हो? फ्लैट। तो फ्लैट से फ्लैट कर लो और यहाँ पे प्लेट्यू से टेबल कर लो, ठीक है भाई। यहाँ हमारी क्लास खत्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक किया कीजिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।